जय श्री कृष्ण। आप देख रहे हैं दिव्य शंखनाद। मैं भाविका जोशी एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आइए अब देखते हैं आज के प्रमुख समाचार।
सबसे पहले कार्तिक कृष्ण पक्ष दूज के श्रीनाथजी के दर्शन करेंगे। पार्षद ही चुनेंगे अब नगरपालिका अध्यक्ष, राज्य सरकार की महत्वपूर्ण घोषणा। श्री जैन श्वेतांबर तेरापंथ समाज भवन का शिलान्यास समारोह। स्कूली बच्चों ने थाने में जाकर जानी पुलिस की कार्यप्रणाली।
अब देखते हैं कैलाश पालीवाल, तरुण दवे एवं कमलेश पालीवाल की एक विस्तृत रिपोर्ट।
सबसे पहले श्रीनाथजी के दर्शन करते हैं। आज कार्तिक कृष्ण पक्ष दूज है। पीत का दुमाला का श्रृंगार धराया जाएगा। आज सिर्फ पीले बीज के दुमाला, पटका व तनिया का ही नियम है। वस्त्र आभरण सभी इच्छानुसार धराए जाते हैं। वस्त्रों में चाकदार वागा, चोली, सूथन फिरोजी जरी के धराए जाएंगे। बीच का दुमाला, पटका व तनिया पीले धराए जाएंगे। ठाड़े वस्त्र लाल, पिछवाई लाल हाशिया की आएगी। श्याम धरती पर सफेद गायों वाली। आभरण सभी मोतियों के धराए जाएंगे। छेड़ान का छोटा श्रृंगार रहेगा। कमलमाला धराई जाएगी। दुमाला पर मोर चंद्रिका व कतरा धराया जाएगा। वेणुवेत्र चांदी के आएंगे। पट गोटी बाघ बकरी की आएंगी। आरती के बाद आभरण बड़े कर दिए जाते हैं तथा बाकी सब नित्य क्रमानुसार रहेगा। लगभग सौ वर्ष से अधिक पुराने श्री जैन श्वेतांबर तेरापंथ सभा के भवन, जो बागरवाड़ा नई हवेली मार्ग पर स्थित है, के पुनर्निर्माण हेतु आज शिलान्यास समारोह का आयोजन किया गया, जिसके तहत यह शोभा यात्रा निकाली गई, जिसके दृश्य आप देख रहे हैं। पुराने भवन को तोड़ दिया गया है, अब उसकी जगह नए भवन का निर्माण कार्य प्रारंभ किया गया है। समारोह में समाज के गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। यहाँ उल्लेखनीय है कि इस शिलान्यास समारोह के दौरान शिलान्यास चांदमल लक्ष्मीलाल जी ने किया।
वैदिक मंत्रोच्चार के साथ संपूर्ण प्रक्रियाएं पूर्ण की गईं, जिसे मनीष शर्मा ने पूरा किया। तथा यह जो दृश्य आप देख रहे हैं यह प्रस्तावित भवन का है, जिसका निर्माण कार्य प्रारंभ किया गया। आज राजस्थान प्रदेश की अशोक गहलोत सरकार ने नगर निकाय चुनावों से संबंधित महत्वपूर्ण घोषणा करते हुए कहा कि पार्षद ही नगर निकायों के अध्यक्षों का चुनाव करेंगे। यह चुनाव नवंबर में होने वाले हैं। इससे पहले अशोक गहलोत सरकार ने ही कहा था कि नगर निकायों में अध्यक्षों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से होगा, यानी जनता सीधे अध्यक्ष को चयन करेगी। आज स्वायत्त शासन मंत्री शांति धारीवाल ने यह घोषणा की। एक तरह से देखा जाए तो वर्तमान समीकरणों को देखते हुए कांग्रेस सरकार ने अपना ही फैसला पलटा है। इस घोषणा के साथ ही नगर में राजनीतिक गतिविधियां तेज हो गई हैं। अब इंतजार किया जा रहा है कि अध्यक्ष के लिए सरकार कब गोटियां पटकती है और यह घोषणा करती है कि यहाँ नाथद्वारा में अध्यक्ष सामान्य का होगा या आरक्षित वर्ग से होगा। लेकिन अप्रत्यक्ष अध्यक्ष का चुनाव होने की घोषणा से कई लोगों के अरमानों पर पानी फिर गया है, जो सीधा अध्यक्ष का चुनाव लड़ना चाहते थे। ये सरदार भगत सिंह शैक्षणिक संस्थान के बच्चे हैं, जो नाथद्वारा पुलिस थाने में पुलिस कर्मियों से थाने की कार्यप्रणाली तथा कानून एवं अपराधों के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। संस्था के उप प्रधानाचार्य यशवंत प्रजापत तथा कपिल शर्मा ने बताया कि सरदार भगत सिंह शिक्षण संस्थान के बच्चों को पुलिस अधिकारियों ने एफ I R lodge कराना, बारह बोर की बंदूक, रिवाल्वर, हवालात, कर्फ्यू आदि के संबंध में कानूनी स्थिति तथा व्यावहारिकता का ज्ञान दिया। सभी बच्चों ने अपने जिज्ञासा के प्रश्न भी पूछे। पुलिसकर्मियों ने उनको विस्तार से समझाते हुए सारी कार्यप्रणाली को बताया।
मोबाइलों से ही रिपोर्ट हो जाएगी आने वाले समय में।
मोबाइल से आप रिपोर्ट और कार्रवाई के लिए पुलिस मौके पहुंचेगी, थाने पर आने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
आपके साथ कोई घटना घटी, आप मोबाइल से ही करके मेल कर सकते हो, रिपोर्ट हो जाएगी।
अब अभी सब ऑनलाइन सिस्टम हो गया धीरे धीरे।
आने वाले समय में ऐसा हो जाएगा। बाकी ये चौबीस घंटे में होती है ऐसा।
उसमें तो हमारी भी तौहीन होती है ना।
अब एक महत्वपूर्ण समाचार, भारतीय मूल के अभिजीत बनर्जी को नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। यह नोबेल पुरस्कार उनको अर्थशास्त्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए प्रदान किया गया है।
आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी। मैं भाविका जोशी अब आपसे विदा लेती हूँ। रोज हमारे चैनल पर इसी तरह न्यूज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों और परिवार के साथ इस न्यूज को शेयर कीजिए। देखते रहिए दिव्य शंखनाद। धन्यवाद।